हाफ मूल है हाफ मूल क्लोरीन का मस्स है । हाफ कुलोरीन का मस्स 35.5 आजा है हठको तो कि वह करें क्लोरीन бо लगता है जिए वह भाद अलग है कि एक ख्लORीन आटम का भी वही तो जेक्श होता है यह तो हाफ मॉलकूल है हाफ CL2 बनाओगे तो भी तुम आस्ताटिक पेंट रही लिया है कट के आज ठीक है अभी बिल्ट प्राउसे परते हैं हाद बिजा ये आपके पास ना नमारिकल सेक्शन कि आपको कैसे नमारिकल्स आपको सॉल्व करने को आ सकते हैं एक प्राउस सजर्शन पी बैर फ्राम अबलीकल्स कहीं हमारिकल्स ऐए आप इलेक्ट्रोनसिस आप के पी भी बीर् तू मोल्टन लेट ग्रुमैड मोल्टन अगर होलता फ्राउसे कैसे करते हैं होउड विल्यू प्रफॉर्ऌन Na मैं balance कर देती हूँ, PBBR2 जब तूटेगा, it will give us lead 2 positive plus 2BR negative. यह आइंज हैं जो वहाँ पे present है, molten state पे. लिको जी, write the reaction at cathode, reaction at anode and overall reaction करो जी. cathode पे क्या होगा, anode पे क्या होगा और overall reaction क्या होगा, complete the result. now electrolysis of lead bromide, cathode पे reaction समझा आगया, कोई राउट तो नहीं किसी का भी. anode पे bromide minus 1 electron is BR, 2 electrons चाहिए थे से मैं इसको 2 से multiply किया, BR plus BR is BR2, overall नज़र आ रहा है कि PBBR2 हमने लिया था, cathode पे lead बन चुका है और anode पे BR2, lead plus BR2, bromine is liquid, lead is solid, right? और ये समझा रहा है कि 2 Faraday's, अगर 2 mole electrons के जगा मैं 2 Faraday's liquid समझा रहा हैगा? yes ma'am. 2 mole electrons और 2 Faraday's are required for the electrolysis of 1 mole, PBBR2. there is molten salt electrolysis, next we go aqueous salt electrolysis, next heading is aqueous salt electrolysis, aqueous salt electrolysis, सबसे पहले करते हैं, electrolysis of aqueous NaCl, electrolysis of aqueous sodium chloride, i.e. NaCl, but when we see electrolysis of aqueous NaCl, तो aqueous NaCl में आपके पास sodium 1-positive, C-N-negative, H-positive और OH-negative आइंज हैं, understood है, cathode B, 2 ketynes चले जाएंगे, add cathode, there will be 2 ketynes, 1-sodium और H-positive, 2 ketynes पहांच गएंगें, इदोनों आपस में लड़ाई करने लगें, एक कह रहा था मैंने इलेक्टरोन लेना है, दूसरा कह रहा है मैंने लेना है, और किसी भी लड़ाई में कोई एक ही जीच सकता था, या तो H-positive जीच जाता या फिर, Na-positive, तो whenever there is a competition between the two ketynes, तो हम गएंगे, इस competition में H-positive is going to be reduced, hydrogen ने electron gain किया, H बन गया, ना कि sodium gain कर पाया, sodium कभी भी gain नी कर पाता, in comparison to H-positive, अब हर बास order कहा हूँ, it is going कि lithium 1-positive सबसे weak है, ये कभी भी नी gain कर पाता, सबसे slow, potassium उसके बाद, sodium उसके बाद, then we can have barium, calcium, aluminium, और फिर जाके कहीं टर्न आती है, H-positive आइन की, ठीक है, एक मींज अगर ये कहीं प्रेजिंट हो, और इसके बाद है, copper, फिर इसके बाद, silver, अब आप सोर्च सकते हो, यह निए cations का, यह एक order of liberation है, 4-cations, this is the order of liberation, सबसे पहले हैं, मालनो silver और copper present होता, तो कौन जीच जाता, silver, copper और H-positive होता, तो copper, H-positive होता है, तो H, आप बता, H-positive और aluminium होता तो, H, H, तो आपके पास, this is the order of discharge, हमेंसे कहते है, order of cations, यह निए कौन सबसे पहले discharge होगा, यह उसका order है, how to get decide the winner of the cations, winner out of cations, कौन होगा, यह आपको एक order में गया, हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं, कि group 1, फिर group 2, Armenian, और फिर जाती कहीं H-positive, यहनि इन तीनों से, तो H-positive हमेशे ही जीतेगा, पानी के presence में, यह तीनों जाने कुछ नहीं कर सकते, H-positive ही जाएगा, ठीक है, अब हमारे पास, एक point तो समझ हो गया, केटाइंज में से, एक केटाइंज जीत चुका था, जोकी H-positive है, अब हम माच गे एनोड पे, add anode, एनोड पे भी दूर थे, क्लॉराइट चला गया, और OH-negative, order of discharge है, order of discharge, सबसे पहले जाता है, क्लॉराइट, अगर ये क्लॉराइट ना मिला मुझे, तो उसके बाद turn आएगी, OH-negative आएगी, उससे भी weak है, nitrate, उससे भी weak है, sulfate, ये नगर क्लॉराइट और OH बढ़ा हुआ था, तो प्योंड क्वाण डिस्चार्ज हो रहाएगा, CL-, तब हम गेंगे, क्लॉराइट पहले आएओड़ाइट बाद में, क्लॉराइट पहले फिर ग्रॉमाइट फिर आएओड़ाइट ये आएओड़ाइट इनके जरूरत ही नहीं पड़ती जनरी हम इन दोलों को यूज़ करते हैं, क्लॉराइट को और OH नहीं हीते, अभी तो आप चार याद करो, तो बहुत बड़ी बात है, आप चार याद रखो, क्लॉराइट सबसे पहले, फिर हाइड़ोकसाइड, फिर उसके बाद नाइट्रेट, फिर सल्फेट, ठीक है? अब आप मज़े बताओ, हुआ क्या? चेंज क्या हुआ? हमें नसर आया कि NECL, जब मैंने X-verse हिया, तो क्या-क्या बनिया? ओवराल आपको दिखा क्या? Can you answer the question? आपको मिल रहा है बटा, हाइड्रोजन ग्यास, H2 मिलेगा, क्योंकि X तो stable नहीं है, H plus H हो जाएगा H2, क्लोरीन बन गया, सोडियम आइन को कुछ नहीं हुआ, और OH- नेगिटिव आइन को कुछ नहीं हुआ, पर वगर आप रहाल रेक्शन दिखा क्या सबगा है? हाँ जी बिटा, हाँ जी बिटा, गरीन नहीं हुआए, नहीं हुआ को नहीं हुआ पॉंटिव, नहीं हुआ हुआ है, क्योंटिव, आपने फिदिव, आपके like, एंचे मे दिखे लिएंग टू एप habitat गये, तो यह आजाएगा 2 NaCl2 and hydrogen अब balanced है आप चाहो तो यहाँ पे एक water add करके check कर सकते हूं कि balance हो रहा है कि नहीं तो यह आजाएगा 2 NaCl2 water we get hydrogen chlorine and 2 NaOH इस माधर से आप sodium metal नी बना सकते है sodium metal cannot be prepared कभी भी sodium metal की turn ही नहीं आनी क्योंकि हमेशा ही hydrogen नहीं जीतना है ठीक है pH is going to be greater than 7 क्योंकि sodium hydroxide बन गया था base बन गया था pH 7 से बढ़ जाएगी खेरो गया hydrogen at cathode and chlorine at anode तो आपका answer जो है वो था कि आपका chlorine anode पे hydrogen cathode पे बन चुका था that means जब आप aqueous salt electrolysis करते हैं तो आप कोई ध्यान रखना पड़ता है कौन किस से जीट जाएगा for going reduction or oxidation so में आपका एक लेकले 2H positive or 2H different cadyne or HO क्यों चाहा चाहा जाएगा neutral okay बड़ी electrolysis था aqueous NaCl आप ज़र आप दोड़ा दिमाग लगाओ और मुझे करके बताओ electrolysis of aqueous copper sulfate start with fourth electrolysis electrolysis of aqueous copper sulfate मैं bracket भी लिखने हूँ inert electrode यह आपके पास जो electrodes हैं वो inert हैं कोई participant नहीं कर रहा सब normal पड़ी हुई है electrodes are inert not reactive यहीं जो rods आपने ली है वो reactive नहीं है आप तर किसी में भी rod reactive नहीं थी आपने rod की तो reaction की नहीं ना आपने सिफ आपने क्या किया केटाइन आइन की reaction की तो आप तर जितनी भी हम reactions कर रहे हैं सब में inert electrodes थी आप आपको करना है copper sulfate aqueous with inert electrode पर क्योंकि यह जीट जाएगा copper और H-positive में से कौन जीतने वाला था copper अनोड पर क्या है अनोड पर OH-negative चिला जाएगा आप जाएगा जाएगा आप जाचाहांस देखो OH-negative minus one electron is OH OH कुछ नहीं होता, stable भी नहीं होता, exist भी नहीं करता, दो OH आपस में combine कर दे तो गिवास water plus half O2 इसको 2 से multiply कर लेते हैं तो we get overall reaction अगर मैं इन दोनों को add कर दूँ तो आपको यह समझा आएगा कि यह cancel हो जाएगा you are left with 2 OH-negative minus 2 electron, we get water plus half O2 तो अनोड पर reaction हुआ, 2 OH-negative minus 2 electron, we get water plus half O2 यह copper 2 positive blue color का solution था, तो हम कहेंगे blue color धीरे धीरे disappear हो रहे था blue color disappears ठीक है overall reaction बना के बताओ मुझे copper sulfate है, water है मेरे पास और मेरे पास बन रहा है copper प्लस हाफ O2 प्लस water प्लस sulfate प्लस H positive हाँ जी टबूलू हाँ एलेक्ट्रोड की रेक्ट्रोड हो सकती है, graphite हो सकती है, carbon rod हो सकती है, जुर्याक नहीं करती है अब आपने मुझे सोच के बताना है कि आपको इतना overall reaction लिखना आगया, balance कर सकती है, आप चेक करने, balance होगी कि नहीं, मेरे सबस्दो बैलंस्ट balanced, दोनों साइट पे charge, neutral, 00 charge, copper, copper balanced, hydrogen, hydrogen balanced, oxygen balanced, sulfate balanced my question is blue color disappear हो रहा है, oxygen produce हो रही है, pH का क्या होगा, pH 7 से कम हो जाएगी, 7 से बढ़ जाएगी यहां पर यह क्या चीज है, what is this, H204 होगा, 2H positive और sulfate मिलके क्या बनाएंगे, sulfuric acid pH is going to be less than 7, pH 7 से कम हो जाएगी सबरा है करो जड़ा, electrolysis of aqueous silver nitrate अब आपने मुझे करके दिखाना है है, electrolysis of electrolysis of aqueous silver nitrate 2 और हांच बिठा अबराल रेक्शन में जो चीज आपर डाली है ना पर दो बोली फ्लो और अपर सल्फेट और एक्वस का मतलब वाटर डाला हुए पिर जो कैथोर पे बना है वो है कॉपर बोली क्लिया जो अलोट पे बना है वो है ऑक्सिजन वाटर भी बना था लेकिन वाटर इधर भी डालने है उदर भी डालने का मतलब नहीं था और साथ में क्या बचा है जो बच किया था ये दोनों चले गए थे बचा क्या था है एच पॉसिटिव सल्फेट ठीक है फिर उसको बैस करें इलेक्ट्रॉलसेज ओफ एक्वस एजन अग्जरा करके देखो बच्यों तेक्ट्स एक बालने है घो पालने है उसकी बालने है तरहा भी थे जच्मेंगेंतान। कि उसकी बालने है उसके जाथ है। जब हले पैता हु़ कि अटने लेओ सेंगा अटने लेओग सेपों के लेओगे हैं एक स्पेड़ीजू आपके पास आइंस हैं शिल्बर, नित्रेक्ट, एच पॉसितिव, ओ-च निकितिव, इस आइंस विजिए पास आइंस प्रेस्टें एंस प्रेस्टें एंस नित्रेक्ट, आपने add cathode लिखना है क्या होगा? add a note overall reaction लिखोगे और pH बताओगे क्या होगा add cathode it is silver one positive plus one electron silver add anode it is OH negative minus one electron it is OH hold twice करना पड़ेगा because OH plus OH we get water plus half O2 add the two reactions OH OH cancelled we are getting two OH negative minus two electron it is water plus half O2 overall reaction फिर से सीख लो कैसे लिखते हैं? जो चीज़ डाली है वो लिखो left पे silver nitrate and water ठीक है जी? उसके बाद आपके products क्या है? एक तो silver एक आपके पास है oxygen वाटर को हम इसके product मिन दे रहे क्योंकि आपने उसको reactant भी लिया हुआ है cancel हो जाएगा ना? प्लस जो बच किया था, क्या बचा था आपके पास? H और NO3 HNO3 चाहो तो आप H positive NO3 negative लिखो चाहो तो आप HNO3 लिखतो आपके मेर से अर आपके मेर से इसको balance करते हैं Now try to balance the reaction. Krosa Raja Silver 1 balanced, nitrate 1 balanced, half O2 balanced it should be 2H positive 2H positive are you? Yes, 2H positive Charge balance निवराविटा अंगा जी, 2 silver, 2 nitrate आप बालंस हो गया मैंने बालंसिंग में कर गी आप पाहं पी कर सकते हों, आपके मैंसिंग कर दो कर सकते हों तो आप एजी वाली भी 2 electrons सुन हो की चार्ज अगर मालमा बाले जैसे बालंस करते हैं तो चार्ज is not balanced, reaction balance करने के रिए बुझे तब भी 2 A, G, N, O, 3 लिखना ही पढ़ना हूँ, ठीक है, 2 silver plus 2 nitrate, आप बता हूँ, reaction में, silver कहां deposit हुआ, आप कह सकते हूँ न, कि add cathode, silver is deposited, तो silver cathode पे deposit होने लगया, oxygen है नोर पे चली गई, pH less than 7 होगया, because nitric acid बन रहा था, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, रहोगया, that's about your aqua salt electrolysis, we are finished with the topic, aqua salt को अब कैसे electrolyze करते हूँ, done, अब हमारे पास है, एक काल गुथ, और अब्रेक्शन में, वो पर समझ लखी, जो इसला समझ में यारे, अब्रीक्शन का सली, ओवरार रेक्शन में, रियक्टेंट तो वही है जुस्टो आपने डाला, aqua silver nitrate, उसको तो कुछ नहीं करना न, silver nitrate plus water product cathode में silver product है तो silver 2 है तो आप 2 silver लिख सकते है anode में half or 2 is the product water आप चाहो लिख सकते हो लेकिन कट जाएगा 2H positive यह H positive बचा ही रहेगा nitrate भी बचा रहेगा H positive nitrate यह दो चले गए ना आपने इसको निकाल दिया इसको निकाल दिया यह दो तो नहीं पर है ठीक है आप इसको balance किया 2AG नो 3 क्योंकि 2AG बना चाहते हो जब nitrate दो बार है तो यहाँ पर दो बार nitrate आएगा फिर आपने इसको balance किया ठीक है जी समन आगे okay now it is 6th है आपके पास electrolysis with participating electrode electrolysis with participating electrodes 6th topic we have is electrolysis with participating electrodes जब हम कहते है electrolysis with party splitting electrodes तो इसका मतलब है electrode दो थरा के होती है हम गहिंगे electrodes को दो category में डिवाइड किर लेते है तो यह दो तीन categories होती है एक तो mercury liquid है फिर भी electrode होती है एक भारे पास होती है inert electrode inert electrode inert electrodes होती है like platinum graphite वो जो कभी react नहीं करती not reacting just conduction इनका काम है वो इनका काम है electron को इदर दो देना बस कुछ नहीं करेंगी खुद अपना कोई change नहीं करती participating electrodes होती है इन ऐसे silver rod in agno-3 आपने silver nitrate का solution दिया और silver की ही rod रखी तो यह participating है this is participating electrode यह जी रेक्ट करेगी second example हो सकती है copper rod in copper sulphate aqueous इनने जब अपने solution में उसी की rod डाल दी जाए copper sulphate में copper की rod तो वो participate कर जाती है, वो react कर जाती है ठीक है अब हमें topic लेना था electrolysis with participating electrodes ये दो electrolysis अब हमें कर लीए ठीक है करें ये point समझा गया है कि electrode का मत्लब था वो जो दो rod सी टाउदी थी अगर तो वो दो rod वैसे पड़ी हुई है, इनका कोई काम नहीं है, सिर्फ electron को देना लेना इनका काम है हम कहते है इनर्ट ठीक है Mercury एक liquid electrode है इसको अलग से लिखते है हम दो और Mercury की खास बात ये है कि अगर मालो sodium और H positive Mercury पे आ जाए तो sodium जो है वो cathode पे चला आता है यानि Mercury के उपर special case है कि Mercury पे sodium और H positive में से sodium will go to cathode सिर्फ Mercury एक ऐसी rod है या ऐसा electrode है जिसमें sodium H positive से जीत जाता है ये उसकी खास बात है ठीक है? यह आप आगे जब S block करोगे न S block में जब sodium metal बनाएंगे तभी ये topic करेंगे आप हमें पास है participating electrode पहले करते हैं copper sulfate aqueous with copper rods तो पहला example हम ले ले है copper sulfate aqueous with copper rods copper sulfate aqueous with copper rods अब हमें क्या क्या? इधर भी copper की rod ली फोड़ी मोटी सी ये भी copper की rod ले ली फारक स्रिफ इतने हैं जो मोटी वाली rod है वो impure है और जो पत्ली वाली rod है वो pure है हैं दोनों copper की एक impure copper है और एक pure copper solution हमें का गया था copper sulfate का डाल दो copper sulfate aqueous copper sulfate aqueous blue color का solution है ये हमने एक blue color का solution डाल दिया वान मोलर मानलो कंसंट्रेशन ने ली वान मोल पर लीटर ठीक है आपकी मरजिया 0.1 ने हुजाए ठीक है आप जब हम आनोड और कैथोड में current pass करेंगे तो आप बताओ आपके पास है कौन-कौन you have copper 2 positive you have sulfate H positive OH negative and copper के वो भी react कर रहा है तो अब रियाक्टेंट समाई पस 5 हो गए पांच हैं जो वाहाँ पर पढ़े हैं तो रियाक्ट इनमें से दोनों copper काम के हैं बाकी सारा पानी में ने जाएगा ठीके copper को ही रियाक्ट करना है बाकी किसी को रियाक्टी नहीं करना आप मुझे बताओ add cathode किसको भेजू कौन से copper को CO2 positive plus 2 electron we get copper क्योंकि cathode पे तो किटा ही नहीं जा सकता था add anode copper चला गया और वहाँ जाने के बाद उसने 2 electron lose किये it becomes copper 2 positive plus 2 electrons क्या होगा color of solution remains same ठीक है correct हो गया अब बताओ यहां से copper और copper 2 positive जा सोचके रिखते हैं एक copper 2 positive anode से copper जो है वह copper 2 positive बना आकर copper 2 positive copper बन गया तो दीरे दीरे क्या होगा anode पतली होती जाएगी और cathode मोटी होती चली जाएगी ठीक है अख्समे साथे एलोड क्या अधनी नहितring से copper जो होता जो है